जय हिंद, welcome to today exam classes. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम राजस्थान ग्राम विकास अधिकारी मेंस और रीट भर्ती परीक्षा 2022 के लिए कुछ most important model paper question answer याद करेंगे, जो आपके राजस्थान ग्राम विकास अधिकारी मेंस और रीट भर्ती परीक्षा 2022 के नए पाठ्यक्रम पर आधारित हैं। अगर आप भी राजस्थान ग्राम विकास अधिकारी मेंस या रीट भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को जरूर याद करें। और दोस्तों, आपको बता दें कि हमने इस वीडियो से पहले पांच मॉडल पेपर हैं वो अपलोड कर दी हैं। अगर आपने अभी तक उन मॉडल पेपरों को भी नहीं देखा है तो इन मॉडल पेपर के बाद उन मॉडल पेपर को भी आप जरूर देखें, ताकि आप अपनी ग्राम विकास अधिकारी मेंस और रीट भर्ती परीक्षा की तैयारी है वो एकदम सटीक और मजबूत तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक बेरोजगारी दर के मामले में राजस्थान का कौन सा स्थान है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी, यानी भारत में सर्वाधिक बेरोजगारी दर के मामले में राजस्थान का दूसरा स्थान है। और राजस्थान में बेरोजगारी दर है वो है सत्ताईस पॉइंट एक प्रतिशत, जबकि चौंतीस पॉइंट एक प्रतिशत के साथ हरियाणा राज्य है वो भारत में सर्वाधिक बेरोजगारी दर के मामले में पहले स्थान पर हैं। पहले स्थान पर कौन सा राज्य है बेरोजगारी दर में? हरियाणा राज्य, जिसकी चौंतीस पॉइंट एक प्रतिशत बेरोजगारी दर है। जबकि अपना राजस्थान राज्य है वो है दूसरे स्थान पर, जिसकी बेरोजगारी दर है सत्ताईस पॉइंट एक प्रतिशत। दूसरा क्वेश्चन है, भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना किसने की है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी बाल गंगाधर तिलक हैं, जिन्होंने स्वतंत्र भारत संघर्ष के दौरान डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी नामक संस्था की स्थापना की थी। किसने की थी डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी संस्थान की स्थापना? बाल गंगाधर तिलक ने। और ये इस संस्थान की स्थापना कब की गई थी? वो की गई थी चौबीस अक्टूबर अठारह सौ चौरासी में। कब की गई थी डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना? चौबीस अक्टूबर अठारह सौ चौरासी में बाल गंगाधर तिलक ने इसकी स्थापना की थी। और इसका मुख्यालय है वो है पुणे में है, वो इसका मुख्यालय स्थित है। किसका? डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी की, जिसकी स्थापना बाल गंगाधर तिलक ने अठारह सौ चौरासी में की थी। अगला तीसरा क्वेश्चन है, देश का सबसे बड़ा सोलर पार्क कहाँ बन रहा है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी, यानी राजस्थान के बीकानेर के पुंगल में 4000 मेगावाट बिजली उत्पादन के लिए देश का सबसे बड़ा सोलर पार्क बन रहा है। कहाँ पर बन रहा है? राजस्थान के बीकानेर में। जबकि वर्तमान में देश का सबसे बड़ा सोलर पार्क है वो जोधपुर जिले में स्थित है। कहाँ पर है? जोधपुर में। और अभी देश का सबसे बड़ा सोलर पार्क कहाँ बन रहा है? वो बन रहा है राजस्थान के बीकानेर के पुंगल में।
अगला क्वेश्चन है, भारत भारतीयों के लिए नारा किस संस्थान ने दिया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी आर्य समाज ने भारत भारतीयों के लिए नारा दिया था। किस संस्थान ने? आर्य समाज की संस्थान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में बाइक एम्बुलेंस को शुरू करने वाला राजस्थान का पहला जिला कौन सा बना है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी राजस्थान का जोधपुर जिला है, जहां पर बाइक एम्बुलेंस को शुरू करने वाला पहला जिला बना है। कौन सा जिला बना है बाइक एम्बुलेंस को शुरू करने वाला? जोधपुर जिला। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर बनाई गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी स्वतंत्र भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना है वो दामोदर नदी पर बनाई गई थी। किस नदी पर बनाई गई थी प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना? दामोदर नदी पर। और इसको कब बनाया गया था? वो बनाया था 7 जुलाई 1948 को। तो भारत की प्रथम बहुउद्देशीय कब अपनाया गया था ये पूछे तो, तो लिखना है 7 जुलाई 1948 को। और किस नदी पर बनाया गया था? वो बनाया गया था दामोदर नदी पर। अगला क्वेश्चन है, रेलवे स्टेशन पर दवा दोस्त के नाम से मेडिकल खोलने वाला कौन सा रेलवे स्टेशन है? तो इसका सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी जयपुर रेलवे स्टेशन है, जहां पर दवा दोस्त के नाम से मेडिकल खोलने वाला पहला रेलवे स्टेशन बना है। कौन सा रेलवे स्टेशन? राजस्थान का जयपुर रेलवे स्टेशन, जहां पर सभी प्रकार की जेनेरिक दवाएं हैं वो 80% छूट के साथ उपलब्ध करवाई जाएगी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, बिहू निम्नलिखित में से किसका लोकप्रिय उत्सव है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी बिहू है वो असम राज्य का एक लोकप्रिय उत्सव है। तो इसका सही जवाब कौन सा है? ऑप्शन ए यानी असम का। अगला क्वेश्चन है, विवेकानंद रॉक मेमोरियल कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी विवेकानंद रॉक मेमोरियल है वो तमिलनाडु राज्य में स्थित है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणतंत्र दिवस परेड 2022 की सर्वश्रेष्ठ झांकी किस राज्य की झांकी के रूप में चुना है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी उत्तर प्रदेश राज्य की झांकी है, जिसको गणतंत्र दिवस 2022 की परेड में सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में चुना है। किस राज्य की झांकी को? उत्तर प्रदेश की झांकी को। जबकि महाराष्ट्र ने लोकप्रिय यानी पॉपुलर चॉइस कैटेगरी के रूप में यह मुकाम हासिल किया है। अगर पूछे कि सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में किस राज्य की झांकी को चुना है तो हो जाएगा उत्तर प्रदेश। और सर्वश्रेष्ठ पसंद की जाने वाली झांकी कौन सी थी? वो थी महाराष्ट्र राज्य की झांकी, जो गणतंत्र दिवस 2022 की परेड में शामिल हुई थी।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क है वो असम राज्य में स्थित है। कहाँ पर है काजीरंगा राष्ट्रीय पार्क? पार्क असम राज्य में। अगला क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस कब मनाया गया था? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन ए यानी 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस मनाया गया था। कब मनाया गया था मुक्ति दिवस? 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचालीस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित हैं? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी ऑपरेशन फ्लड है वो डेयरी विकास उद्योग से संबंधित हैं, जो 1970 में इस कार्यक्रम को शुरू किया गया था। अगर ऐसे पूछे कि ऑपरेशन फ्लड को कब शुरू किया गया था तो इसको 1970 में किया गया था और ये डेयरी विकास उद्योग से संबंधित हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, धान की खेती के लिए उत्तम मिट्टी कौन सी है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी दोमट मिट्टी है जो धान की खेती के लिए सर्वश्रेष्ठ उत्तम मिट्टी मानी जाती है। कौन सी मिट्टी धान के लिए उत्तम मिट्टी है? दोमट मिट्टी। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस जिले को चौबीसवें राष्ट्रीय ई गवर्नेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन डी यानी राजस्थान का नागौर जिला है जिसको चौबीसवें राष्ट्रीय ई गवर्नेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। किस जिले को? नागौर जिले को। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति किसकी अनुशंसा पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी संविधान के अनुच्छेद 155 के अनुसार राज्य की राज्यपाल की नियुक्ति है वो केंद्रीय मंत्रिपरिषद की अनुशंसा पर राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है राज्यपाल की नियुक्ति? राष्ट्रपति द्वारा। और किसकी अनुशंसा पर? केंद्रीय मंत्रिपरिषद की अनुशंसा पर। और किस अनुच्छेद के अनुसार? अनुच्छेद 155 के अनुसार। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो हर साल 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, विश्व में डाकघरों का सबसे बड़ा जाल किस देश में पाया जाता है? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी विश्व में डाकघरों का सबसे बड़ा जाल है वो अपने भारत देश में पाया जाता है और भारत में करीब 1.5 यानी डेढ़ लाख से अधिक डाकघर भी उपलब्ध हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान वित्त निगम की स्थापना कब की गई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन बी यानी साल 1955 में राज्य वित्त आयोग अधिनियम 1951 के तहत 17 जनवरी 1955 में राजस्थान वित्त निगम की स्थापना की गई थी। कब की गई थी? साल 1955 में, जो एक कानूनी संस्था है जिसका मुख्यालय जयपुर जिले में है। यानी राजस्थान वित्त निगम की मुख्यालय कहाँ पर है? जयपुर में। और इसकी स्थापना कब हुई थी? 17 जनवरी 1955 को। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में डाक सूचकांक प्रणाली की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो इस सवाल का सही जवाब देगा ऑप्शन सी यानी साल 1972 में भारत में डाक सूचकांक प्रणाली की शुरुआत हुई थी। कब हुई थी डाक सूचकांक प्रणाली की शुरुआत? साल 1972 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौरी चौरा नामक प्रसिद्ध स्थल कहाँ स्थित है? तो इस सवाल का सही जवाब कौन सा है वो आप कमेंट में जरूर लिखकर बताइए। यानी चौरी चौरा नामक प्रसिद्ध स्थल कहाँ पर है? ऑप्शन है गोरखपुर, आगरा, इलाहाबाद या लखनऊ। इन चार ऑप्शनों में से कौन सा ऑप्शन है जहां पर चौरी चौरा नामक प्रसिद्ध स्थल है वो आप कमेंट में जरूर लिखकर बताइए। और ये थे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो आपके राजस्थान ग्राम विकास अधिकारी मेंस और रीट भर्ती परीक्षा के लिए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर थी। उम्मीद करता हूँ ये सभी क्वेश्चन आपको अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर याद हो गए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। चैनल पर हम नए पर आए तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें और इन सभी क्वेश्चनों का PDF है वो आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और इन सभी क्वेश्चनों का PDF भी प्राप्त कर सकते हैं। और हम मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।